आज की ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो अपना examination centre change करना चाहते हैं for December term end examination जो 4 मार्च से शुरू हो रही हैं। एज वेल एज उन स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है जिन्होंने अभी तक अपना examination form ही फिल नहीं किया है। सो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं नोटिफिकेशन से। Ignou की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया था। सो उस नोटिफिकेशन में बेसिकली रीजनल सेंटर्स को कहा गया है कि अगर कोई स्टूडेंट अपना examination centre change करवाना चाहता है तो वो करवा सकता है। एज वेल एज कुछ स्टूडेंट्स ने जिन्होंने अभी तक अपना examination form ही फिल नहीं किया है वो अपना examination form भी फिल कर सकते हैं। अब इसका क्राइटेरिया क्या है, देखिए आपके जो एग्जामिनेशन का फॉर्म फिल करने का दिन है वो रखा गया है 1 मार्च से। 4 मार्च से आपके एग्ज़ाम शुरू हो रहे हैं, बट 1 मार्च से आप अपना जो examination form है उसको फिल करना स्टार्ट कर सकते हैं। अब इसको कैसे करेंगे? रीजनल सेंटर्स को कहा गया है कि उनको ऑनलाइन लिंक प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। सो इसका मतलब है कि स्टूडेंट्स को अपने रीजनल सेंटर विजिट करना पड़ेगा। कब से? 28 फरवरी के बाद से। और जो स्टूडेंट्स हैं उनको 1100 का फाइन पे करना होगा, एज वेल एज पर exam के 200 रुपीज़ एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे। सो मान लीजिए आपके 4 exam हैं, सो उस exam की फ़ीस तो अलग से लगेगी ही, उसके ऊपर 200 रुपीज़ एक्स्ट्रा लगेंगे पर exam, उसके ऊपर 1100 रुपये और एक्स्ट्रा लगेंगे जो कि आपकी फ़ाइन है। फिर जो examination centre को चूज़ करने का सवाल आता है उसमें स्टूडेंट्स को दो ऑप्शंस दी गई हैं। या तो आप ईमेल के थ्रू अपना examination centre change कर सकते हैं, वो भी रीजनल सेंटर ही करेंगे, या फिर आप डायरेक्टली रीजनल सेंटर विजिट कर सकते हैं क्योंकि लिंक तो उनके पास ही है, वही आपका जो examination centre है वो चेंज कर सकते हैं। अब सबसे पहले मेन पॉइंट आता है कि आप कैसे चेक करें कि जो examination centre आप चाहते हैं वो अवेलेबल भी है या फिर नहीं। एक लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आपने बस उस लिंक के ऊपर क्लिक करना है और अपनी सिटी या फिर अपनी स्टेट को चूज़ कर लेना है और सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको एक फुल लिस्ट दिखाई दे जाएगी, वहाँ पर जाकर आप अपना जो examination centre है उसको चूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि कौन सा examination centre आपको नियर है। सो उस हिसाब से आप 2-3 examination centre को पहले से ही सिलेक्ट करके रख लीजिए, सो that जब आप अपने रीजनल सेंटर विजिट करें, अगर आपको एक सेंटर नहीं मिलता है examination centre तो आप कोई दूसरा जो भी आपके नियर है उसको चूज़ कर लें।
सेकेंड पॉइंट है कि पेमेंट कैसे करें। अब जिन स्टूडेंट्स ने अपनी फ़ी को पे करना है, वो अपना exam form फिल करना भूल गए थे, सो वो पे कैसे करेंगे। देखिए, इस Notice में पेमेंट के रिगार्डिंग कुछ भी नहीं कहा गया है। नॉर्मली क्या होता है, आप जब रीजनल सेंटर को पे करते हैं तो आपको एक डिमांड ड्राफ्ट बनाना पड़ता है, बट इसमें हमें ये नहीं पता कि जो डिमांड ड्राफ्ट आप बनाओगे वो दिल्ली को होगा या फिर उस पर्टिकुलर रीजनल सेंटर को होगा। सो उसके लिए आपके लिए ऑप्शन है कि आप डिमांड ड्राफ्ट मत बनवाइएगा, क्योंकि फिर आपको कैंसिल करवाना पड़ गया तो उसके चार्जेस एक्स्ट्रा लगेंगे। It's better to take cash with you, अपने साथ कैश लेकर जाइए और उसी से अपनी पेमेंट कर दीजिएगा। जैसा आपको रीजनल सेंटर वाले बताएंगे आप वैसा कर दीजिएगा। अब आपने examination form अपना फिल कर दिया तो अब आपको क्या करना है। देखिए, आपको 48 आवर्स तक वेट करना है, आपकी हॉल टिकट अपडेट कर दी जाएगी और नॉर्मली 48 आवर्स में कर दी जाती है। अगर आपकी हॉल टिकट 48 आवर्स में भी अपडेट नहीं की जाती है तो आप अपने रीजनल सेंटर को कोई उनसे नंबर ज़रूर ले लीजिएगा, उनको डायरेक्टली कॉल करके आप अपना कंफर्म कर सकते हैं। स्टूडेंट्स ने अपना exam centre change करना है वो कैसे कर सकते हैं। देखिए, जब पहले Notice आया था तो उसमें कहा गया था कि आप सेम सिटी में अपना examination centre change नहीं कर सकते हो और ना ही जम्मू, श्रीनगर एंड दिल्ली एनसीआर वाले जो स्टूडेंट्स हैं वो भी अपना जो रीजनल सेंटर है, examination centre है, उसको चेंज नहीं कर सकते हैं। बट जो स्टूडेंट्स अपना सेंटर चेंज कर सकते हैं उनके लिए क्या प्रोसीजर है। देखिए, या तो आप अपने रीजनल सेंटर विजिट कीजिए क्योंकि वहीं पे उनको लिंक दिया गया है, वही आपका जो सेंटर है वो चेंज कर सकते हैं, या फिर आप उन्हें ईमेल लिख सकते हैं। बेटर तो होगा कि आप वहीं विजिट कीजिए, बट अगर आप नहीं कर सकते हैं तो ईमेल लिख सकते हैं आप उनको। अपने रिस्पेक्टिव रीजनल सेंटर को लिखनी है, आपको अपने रीजनल सेंटर की ईमेल आईडी पता होनी चाहिए, अगर नहीं पता है तो आप सर्च कर लीजिए। उसके बाद आपको लिखना क्या है, देखिए आपको एक सैंपल मैंने दिया है, इसमें आपने बस लिखना है कि मैं स्टूडेंट हूँ IGNOU का, मेरा एनरोलमेंट नंबर ये है और मेरा प्रोग्राम कोड। फिर आपने लिखना है कि मैंने इस सेंटर से दूसरे सेंटर में जाना है जिसका कोड भी आपको पता होना चाहिए, और ये कोड जो लिंक मैंने आपको पहले दिया है अपना examination centre फाइंड करने का, उस पर जाकर आप फाइंड आउट कर सकते हैं। एक वैलिड रीज़न दे दीजिएगा और नीचे लिख दीजिएगा I shall be very thankful to you. So उसके साथ साथ आपको अटैच करना पड़ेगा अपना ID card as well as अपनी हॉल टिकट। अगर तो आपकी जो रिक्वेस्ट है वो एक्सेप्ट हो जाती है तो आपको एक डुप्लीकेट हॉल टिकट इशू कर दी जाएगी। अगर आपको कोई रिस्पॉन्स नहीं आता है तो बेटर होगा डेफिनेटली आप अपने रीजनल सेंटर विजिट कीजिए। एलिजिबल हैं तो उन्हें आपका जो सेंटर है examination centre change करना ही पड़ेगा, सो आप उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं। सो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको इसमें कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। आप मुझे Instagram या फिर Twitter पे भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much for watching.